Welcome everyone, आज हम बात करेंगे इंडस्ट्रियल कन्वेयर बेल्ट के बारे में, उसका क्या क्या सेफ्टी रहता है और उसका डायग्राम के बारे में, और सेफ्टी इक्विपमेंट कैसे कनेक्ट होता है। जितना भी आपको इंडस्ट्री है, कन्वेयर बेल्ट हर इंडस्ट्री में यूज होता है, तो उसका जो सेफ्टी या उसका बारे में डिटेल जानना बहुत ज़रूरी है। इंटरव्यू में मैक्सिमम यही सेफ्टी के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए उसका सेफ्टी के बारे में बात करते हैं। तो पहला उसका सेफ्टी के बारे में बात करेंगे तो पहले फील्ड सेफ्टी के बारे में बात करते हैं। तो उसका पहला सेफ्टी आता है उसका इमरजेंसी स्टॉप, जो मोटर का एकदम पास में लगा रहता है। तो इमरजेंसी स्टॉप ये पुश बटन से थोड़ा सा अलग है। जो स्टॉप पुश बटन है, स्टॉप पुश बटन क्या होता है, आपको छोड़ देने से फिर वापस उसी कंडीशन में हो जाता है। लेकिन इमरजेंसी स्टॉप आप मार देंगे तो जब तक हम रिलीज नहीं करेंगे तब तो वही आपको एनसी को एनओ बना के रखेगा या कन्वेयर को चालू नहीं होने देगा। तो उसका बाद आता है पुल कट स्विच। ये भी एक टाइप का सेफ्टी डिवाइस है। तो ये क्या करता है, बेल्ट का दोनों साइड में लगा रहता है और रोप के सहारे एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं। आप बेल्ट का कहीं भी जगह से आपको इमरजेंसी पर्पस बेल्ट को बंद करना है तो इसका जो रोप लगा है इसको खींच के ऐसे ऑपरेट हो जाएगा, खींचने से तो सिस्टम को बंद कर देगा। तो ये आपका कॉर्ड है और उसका जो खींचता है उसको हम लोग इंग्लिश में पुल बोलते हैं। तो दोनों मिला के पुल कॉर्ड है, इसलिए हम लोग इसको पुल कॉर्ड स्विच बोलते हैं। तो उसका जैसे हम खींचते हैं तो उसका अंदर में एक N O N C contact रहता है। ये जो दिख रहा है ये N O N C contact, वो कॉन्टैक्ट आपका चेंज हो जाता है। जैसे हम लोग पुल को, रोप को पुल करते हैं तो ये एन सी में कनेक्ट रहता है, तो एन ओ होके सर्किट को क्लोज कर देता है। तो उसका बाद आता है बी एस एस में। B S S, B S S मतलब बेल्ट्स वे स्विच। तो ये भी पुल कॉर्ड जैसा ही है, उसका अंदर भी N O N C contact रहता है। ये belts way switch conveyor belt का दोनों साइड में माउंट रहता है। तो जैसे कन्वेयर चलते चलते कुछ कारण वो उसका जो मेन जो जगह है उससे आपका पोजीशन चेंज हो गया, तो इधर उधर भाग गया, तो वो जो स्ट्राइकर लगा है वो स्ट्राइकर में आके ये क्या कहता है, स्ट्राइकर में आके उसका टकराता है। टकराने के बाद ये स्ट्राइकर पीछे तरफ हट जाता है और जैसे ही पीछे हटेगा तो उसका अंदर जो कॉन्टैक्ट है, एन ओ एन सी जो कॉन्टैक्ट रहता है वो अपना पोजीशन बदल लेता है। तो जैसे एन सी में कनेक्ट है तो एन ओ हो जाता है और सर्किट को ट्रिप करा देता है। आगे इसके बारे में डिटेल्स में मैं सर्किट में दिखा रहा हूँ। उसका बाद आता है आपका Z S S full form इसका है ज़ीरो स्पीड स्विच। तो इसका काम ऐसा है जैसे आपको मालगाड़ी में देखते हैं जो पीछे में एक गार्ड रहता है, तो सेम काम ये भी करता है। ये कन्वेयर का टेल एंड में रहता है, तो टेल एंड के जो पुली है उसमें देखिए स्ट्राइकर लगा हुआ है, ये सेंस करके बताते हैं हाँ पूरा कन्वेयर आपको ठीक चल रहा है। अगर जैसे बेल्ट कहीं पे कट गया या कुछ प्रॉब्लम हुआ तो मोटर चलता रहेगा, लेकिन ये पीछे वाला ये बंद हो जाएगा। तो उस टाइम ये आपका कंट्रोलर में जो कार्ड है ये आपको कॉन्टेक्ट को बदल के एन सी से एन ओ करके आपको सर्किट को ड्रॉप करा देगा। चलिए इसको Circuit Diagram देखते हैं।
एक सिंपल डायग्राम बनाया हूँ। तो ये जो रेड लाइन आपको दिख रहा है ये आपका फेज है और नीचे जो है न्यूट्रल है। तो ये सी वन जो कॉन्टेक्टर है ये आपका मेन पावर कॉन्टेक्टर, और के वन जो कॉन्टेक्टर है मैं पुल कॉर्ड के लिए यूज़ किया हूँ, और के टू बी एस एस के लिए यूज़ किया हूँ, और के थ्री जेड एस एस के लिए यूज़ किया हूँ। तो पहले मेन सर्किट देखने से पहले पुल कॉर्ड, बी एस एस और जेड एस एस का पहले देख लेते हैं इसका कनेक्शन कैसे हुआ है। और तो पहले पुल कॉर्ड में आता है। पुल कॉर्ड में जो जितना भी पुल कॉर्ड फील्ड में लगा है, जो मेन आपका सप्लाई आया, जो कंट्रोल सप्लाई आया, तो पहला वाला पुल कॉर्ड में गया। इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है, ये एनसी कॉन्टैक्ट होते हुए फिर अगला पुल कॉर्ड, फिर इसका एनसी कॉन्टैक्ट होते हुए फिर दूसरा, इस टाइप का जितना भी पुल कॉर्ड लगा है सबका आपका एनसी से घूमेगा, सब एक दूसरा पुल कॉर्ड के साथ सीरीज में कनेक्शन होगा। तो जैसे सारे पुल कॉर्ड हेल्दी रहेगा तब जाके जो के वन कॉन्टेक्टर है, ये ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर, ये पिक होगा। तो इस टाइप का बी एस एस का भी ऐसा ही है, जो जितना भी बी एस एस लगा है सारे बी एस एस उसका जो एक पावर आया ये पहला बी एस एस में गया, उसका एन सी कॉन्टेक्ट से होते हुए दूसरा बी एस एस का एन सी कॉन्टेक्ट, फिर तीसरा एन सी कॉन्टेक्ट, फिर चौथा एन सी कॉन्टेक्ट। तो जितना भी बी एस एस लगा है कोई भी एक बी एस एस एक्टिव होगा तो ये जो के टू कॉन्टेक्टर है तो ये बंद हो जाएगा, ये आपका ड्रॉप कर जाएगा। जैसे आपका इधर से देखिए सप्लाई आया, बी एस एस ऐसे होते हुए होते हुए आके इसका जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट इसका ए वन में कनेक्ट हो गया। तो ए टू में ऑलरेडी न्यूट्रल डायरेक्ट कनेक्ट है। तो जैसे कोई भी एक बी एस एस ऑपरेट होगा तो ये कॉन्टेक्टर आपका अनहेल्दी हो जाएगा, वो मतलब विड्रॉ बंद हो जाएगा। जेड एस एस ऐसे, ये जो जेड एस एस का दिख रहा है ये भी ऐसा है, ये जो कॉन्टेक्ट यूज हुआ है तो जेड एस एस का जो फील्ड में जो कंट्रोलर लगा है उसका काट का ये कॉन्टेक्ट यूज हुआ है। तो ये एन सी के क्यों है, पहले तो अभी तो कन्वेयर बेल्ट चालू नहीं है तो मैं कैसे एन सी ले लिया। तो जैसे हम लोग जेड एस एस को ऑन करते हैं, जो कन्वेयर को ऑन करते हैं, तो जो उसका अंदर में कंट्रोलर कार्ड है वो बेल्ट चालू होने से पहले कुछ टाइम तक ये एन सी करके रखता है।
जेड एस एस का बारे में एक अलग सा वीडियो बनाया हूँ, तो मैं लिंक दे दूँगा नीचे में, आप जाके उसमें डिटेल्स देख सकते हैं। तो ये जैसे कॉन्टैक्ट आपको एनसी रहेगा तब तक तो ये के थ्री जो जेड एस एस का कॉन्टेक्टर है ये आपका पिक रहेगा। तो आप आते हैं मेन कॉन्टेक्टर में। तो मेन जो आया है ये देखिए लाइन से आया सीधा इमरजेंसी स्टॉप, ये आपका एनसी है। इमरजेंसी स्टॉप के बाद आपका ओवरलोड, जो ओवरलोड प्रोटेक्शन है फीडर का वो आया, उसका एनसी आया। बाकी ये है K one, K two, K three. K one क्या है, पुल कोट का जो ऑक्सिलरी कॉन्ट्रैक्टर है इसका एक कॉन्टैक्ट है। के टू बी एस एस का जो ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट है कॉन्टेक्टर का, ये आपका ए पे यूज हुआ है। और के थ्री जो जेड एस एस का है, जेड एस एस का ऑक्सिलरी ये जो कॉन्टेक्टर है इसका एक कॉन्टैक्ट ए पे यूज हुआ है। तो ये तीनों कॉन्टेक्टर को पिक रहना है स्टार्टिंग का टाइम, नहीं तो ये चालू होने नहीं देगा। ये तीनों ये जैसे के वन जैसे पिक हुआ तो ए एन सी हो जाएगा, तो इधर से पावर इतना तक तो आगे बढ़ जाएगा। फिर के टू अगर हेल्दी है तो ए एन सी रहेगा, तो फिर के थ्री जैसे हेल्दी है तो ए एन सी हो जाएगा। तो ये स्टार्ट पुश बटन में आ गया। स्टार्ट जैसे इसको पुश किया तो आके सी वन जो मेन कॉन्टेक्टर है ये पिक हो गया। और उसका साथ साथ ये देखिए होल्डिंग दिया गया। ये जो सी वन है ये मेन कॉन्टेक्टर का एक एनओ कॉन्टेक्ट है। जैसे पुश बटन क्या होता है वो हटाने से फिर ये सी वन आपको जैसे पिक हुआ तो सी वन एन सी हो गया, तो इस इधर से अभी सप्लाई आ रहा है। तो इस तीनों कॉन्टेक्टर से कोई भी अगर एक छोड़ देगा तो सर्किट आपको बंद हो जाएगा। तो जैसे कोई एक पुल कट कट गया तो ये आपका ड्रॉप कर जाएगा, तो ये फिर दोबारा एनओ हो जाए, एनओ एन सी से एनओ हो जाएगा, तो भी सप्लाई आपको इधर नीचे आने नहीं देगा, तो ये ड्रॉप हो जाएगा। या के टू इधर से कोई बी एस एस आपको एक्टिव हो जाएगा, तो ये जो अभी स्टार्टिंग के टाइम में एन सी हुआ था ये भी दोबारा फिर एनओ में आ जाएगा, तो फिर आगे बढ़ने नहीं देगा। तो इस टाइप का के थ्री भी अगर ड्रॉप हो जाएगा तो जैसे अभी स्टार्टिंग का टाइम में ये एन सी हुआ था तो दोबारा ये भी एन ओ होकर आपको सर्किट को ड्रॉप कर देगा। ये है आपकी पावर अभी चालू नहीं किया तो नॉर्मल कंडीशन में ऐसा रहता है। जैसे पावर ऑन किए अगर ये हेल्दी रहेगा तो ऑटोमेटिक ये पिक हो जाएगा, तो ये एक एक कॉन्टेक्ट आपको आगे बढ़ते जाएगा। जैसे मतलब पावर आया, अभी जैसे ये जो कंडीशन है ये पावर ऑफ है, अभी नॉर्मल कंडीशन है, पावर अभी चालू नहीं किया, ठीक है। मैं एकदम सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश की हूँ। अगर किसी का कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स से कमेंट कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए, चैनल को आगे बढ़ाइए। Thank you watching for video.